तो भाई Cristiano Ronaldo, जिनको किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, आप में से बहुत सारे लोग इनके फैंस होंगे। तो होता क्या है यार कि ये 21 अगस्त को यूट्यूब पर अपना एक चैनल बनाते हैं you are Cristiano के नाम से, एंड इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन उन्होंने सोशल मीडिया के थ्रू अपने फैंस को दे दी थी। तो होता क्या है कि चैनल क्रिएट करने के बाद 90 मिनट के अंदर ही रोनाल्डो के इस चैनल पर 10 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स जुड़ जाते हैं। सोचो यार, 90 मिनट के अंदर 10 लाख सब्सक्राइबर्स, एंड ये एक रिकॉर्ड है भाई यूट्यूब की हिस्ट्री में, क्योंकि इतनी तेजी से कोई चैनल ग्रो नहीं हुआ यूट्यूब पर। वहीं यार प्रेजेंट टाइम की बात करूं तो भाई 19 वीडियो अपलोड हुई है चैनल के ऊपर एंड 19.9 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं ऑलरेडी इस चैनल के ऊपर। तो भाई जिस स्पीड से ये चैनल ग्रो हो रहा है, बहुत सारे चैनल्स हैं जिनको ये पीछे छोड़ने वाला है। हाँ यार मैं जानता हूँ आप लोग क्या सोच रहे होगे कि इस चैनल के कॉन्टेंट से हटके थोड़ी बात हुई है इस वीडियो के अंदर, तो यार मुझे लगता है कि कभी कभी हटके इन्फॉर्मेशन भी दे देनी चाहिए, आफ्टर ऑल है तो इन्फॉर्मेशन ही ना। एंड यार अब बात कर लेते हैं हम John Cena के बारे में। तो भाई John Cena का अगले साल जनवरी से रिटायरमेंट टूर स्टार्ट हो रहा है एंड इस रिटायरमेंट टूर में सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या John Cena 17 time world champion बन पाएंगे। तो भाई इस पर John Cena का कहना यह है कि स्टोरी लाइन के तहत ही वो चैंपियन बनना चाहते हैं, ऐसा नहीं है कि वो रिटायर हो रहे हैं इसीलिए डब्ल्यू डब्ल्यू उनको 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन बनने का मौका दे दे। वो अपने उस हार के रिकॉर्ड को पहले सुधारना चाहते हैं जो कि बहुत टाइम से उनके पीछे लगा हुआ है। एंड भाई देखा जाए तो John Cena के पास अगले साल 3 मौके होंगे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वर्ल्ड चैंपियन बनने के, जिसमें जो सबसे पहला मौका है वो है रॉयल रंबल, जिसको जीत करके वो रसलमेनिया में चैंपियन बंदे को चैलेंज कर सकते हैं, मे बी कोडी रोड्स को। दूसरा, अगर रॉयल रंबल को वो किसी तरीके से नहीं जीत पाते हैं तो फिर एलिमिनेशन चेंबर है, जिसको जीत करके अगेन वो रसलमेनिया में चैंपियनशिप के लिए चैलेंज कर सकते हैं। एंड तीसरा मौका है money in the bank briefcase को जीत करके किसी भी चैंपियन के ऊपर कैश इन करें और बन जाएं 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन। इसके अलावा एक और ऑप्शन है जो कि John Cena कर सकते हैं, वो है किंग ऑफ the ring बन करके समर स्लैम में चैंपियन को चैलेंज करें। तो भाई आप लोग को क्या लगता है इनमें से कौन सा रास्ता अपना करके John Cena 17 time world champion बन सकते हैं? कमेंट में बता देना। बाकी वीडियो के अंदर इतना ही। डब्ल्यू डब्ल्यू की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।